Hello dear friends, Rudra institute Durg आपका इस वीडियो के माध्यम से जुड़ने के लिए स्वागत करता है। दोस्तों, रुद्रा इंस्टीट्यूट द्वारा CHHATTISGARH के पांच संभाग और 28 जिलों के सामान्य अध्ययन की श्रृंखला में जो वीडियो प्रस्तुत कर रहा है, इसमें वर्तमान में बस्तर संभाग और आज हम बस्तर संभाग के कोंडा गिलो कोंडागांव जिले पर आपको प्रकाश डाल रहे हैं। दोस्तों, Kondagaon वस्तुतः कोंडा शब्द तेलुगु भाषा का है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है पर्वतीय क्षेत्र, अर्थात पर्वतों से आच्छादित दंडकारण्य या बस्तर संभाग का यह जिला बस्तर संभाग के मध्य पूर्व उड़ीसा सीमांत क्षेत्र से लगा हुआ है। उपरोक्त मानचित्र से हम स्पष्ट रूप से देख रहे हैं कि कोंडागांव जिले के उत्तर में कांकेर जिला, जबकि उत्तर पूर्व में धमतरी, इसके पूर्वी सीमाएं उड़ीसा से लगी हुई हैं, जबकि कोंडागांव जिले के उत्तर पश्चिम में कांकेर और पश्चिम में नारायणपुर जिला है। इसकी दक्षिणी सीमा कुछ क्षेत्र में दंतेवाड़ा और बीजापुर से भी लगी हुई है। कोंडागांव जिले के दक्षिण में बस्तर जिला फैला हुआ है। दोस्तों, कोंडागांव जिले के उपरोक्त मानचित्र में हम देख रहे हैं कि जिले में उत्तर से दक्षिण राष्ट्रीय राजमार्ग 30 गुजरता है। यह राज्य का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है, जो चिल्फी घाटी से राजधानी रायपुर होते हुए, धमतरी होते हुए, कोंडागांव से जगदलपुर और जगदलपुर से सुकमा होते हुए आंध्र प्रदेश तक जाता है। दोस्तों, कोंडागांव जिले के उत्तरी भूभाग में फरसगांव की सुप्रसिद्ध पहाड़ियां हैं। इन्हीं फरसगांव की पहाड़ियों में राज्य की सबसे बड़ी, सबसे अधिक मोड़ वाली और सबसे सुंदर केशकाल घाटी स्थित है। केशकाल घाटी बारह मोड़ों के कारण अपनी विलक्षणता रखती है। इसी केशकाल घाटी से लगा हुआ गढ़ धनोरा नामक ऐतिहासिक पुरातात्विक स्थल है। दोस्तों, कोंडागांव जिले की नारायणपुर के साथ सीमा का निर्माण बोर्डिंग नदी करती है। ये बोर्डिंग नदी के किनारे ही कोंडागांव में सुप्रसिद्ध ऐतिहासिक पर्यटक स्थल भोंगापाल स्थित है। भोंगापाल बौद्ध धर्म, उससे संबंधित चैत्य और बौद्ध मूर्तियों के लिए जाना जाता है। दोस्तों, कोंडागांव जिले में फरसगांव और कोंडागांव नगर है। कोंडागांव इस जिले का जिला मुख्यालय है। यह नारंगी नदी के किनारे स्थित है। दोस्तों, नारंगी नदी का उद्गम माकड़ी की पहाड़ियों से होता है। नारंगी नदी इंद्रावती की सहायक नदी है। चित्रकूट जलप्रपात से पहले यह इंद्रावती में आकर मिल जाती है। आइए दोस्तों, हम कोंडागांव जिले के संदर्भ में अन्य जानकारी प्राप्त करते हैं। कोंडागांव जिला एक नज़र में जनगणना 2011 के अनुसार। दोस्तों, कोंडागांव जिले का क्षेत्रफल तीन हजार छह सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर है, 3684 स्क्वायर किलोमीटर, जबकि इस जिले की जनसंख्या पाँच लाख अठहत्तर हजार आठ सौ चौबीस है। जिले की साक्षरता लिटरेसी रेट 56.21%, छप्पन दशमलव दो एक प्रतिशत साक्षरता कोंडागांव जिले में है। कोंडागांव जिले का लिंगानुपात, दोस्तों राज्य के 28 जिलों में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कोंडागांव है। यहाँ 1000 पुरुषों में 1033 महिलाओं का औसत है। दोस्तों, कोंडागांव जिले की जनसंख्या में शून्य से छह आबादी नवासी लाख आठ सौ इक्कीस, eighty nine thousand eight hundred twenty one है, जबकि शून्य से छः जनगणना जनसंख्या का लिंगानुपात सेक्स रेशियो 1006 है। अनुसूचित जाति प्रतिशत में कोंडागांव जिले में एससी समुदाय का आबादी प्रतिशत में मात्र चार दशमलव शून्य एक percentage, SC population four point zero one percentage है, जबकि इस जिले में अनुसूचित जनजाति अर्थात शेड्यूल्ड ट्राइब्स या आदिवासियों की जनसंख्या सर्वाधिक प्रतिशत में इकहत्तर दशमलव शून्य एक प्रतिशत है। इस जिले की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या प्रतिशत में दस दशमलव शून्य दो प्रतिशत है। आइए दोस्तों, इस जिले के विषय में देखते हैं। कोंडागांव जिला मुख्यालय और विशिष्ट शासकीय संस्थाएं। 24 जनवरी 2012 को राज्य का 27वां जिला कोंडागांव को घोषित किया गया। यह उत्तरी बस्तर को ही पृथक करके बनाया गया था। यहाँ पर केशकाल नगर पंचायत भी है। केशकाल में बालको के द्वारा स्थापित बॉक्साइट कैल्सिनेशन प्लांट स्थित है। दोस्तों, रिसर्च सेंटर एवं महत्वपूर्ण उद्योग CHHATTISGARH के शिल्प ग्राम, ग्राम के नाम से विख्यात कोंडागांव को जाना जाता है। यहाँ के शिल्पकार स्वर्गीय श्री जयदेव बघेल रहे। कोंडागांव में धातु शिल्प की विशिष्टता है। बस्तर की सुप्रसिद्ध पहचान घड़वा शिल्प है। घड़वा शिल्प कसेर जाति के लोगों द्वारा पीतल, कांसा और मोम से मोम छह पद्धति के द्वारा बनाया जाता है। मानिक चंद घड़वा, पदुमचंद, जयदेव बघेल, सुखचंद आदि घड़वा शिल्प के लिए जाने जाते हैं। इतिहास, महापुरुष, स्वतंत्रता से जुड़े जुड़े तथ्य। दोस्तों, CHHATTISGARH में घड़वा शिल्प के प्रमुख कलाकार मानिक घड़वा, पदुम घड़वा, सुखचंद, जयदेव बघेल आदि का नाम आता है।
कोंडागांव जिला मंदिर, पुरातत्व स्थल, पर्यटन स्थल। दोस्तों, केशकाल घाटी बस्तर के प्रवेश द्वार के नाम से विख्यात है। केशकाल घाटी कोंडागांव जिले के उत्तरी कांकेर क्षेत्र, उत्तरी क्षेत्र में कांकेर सीमांत क्षेत्र में है। कोंडागांव जिले के उत्तर में फरसगांव की पठार से लगा हुआ है। यह घाटी राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक तीस यहाँ से गुजरता है। यह घाटी राज्य की सबसे बड़ी घाटी है। सात सौ अट्ठाईस मीटर ऊंचाई पर इस घाटी में बारह मोड़ हैं। घाटी के शिखर पर तेलिन माता का सुप्रसिद्ध मंदिर स्थित है। दोस्तों, कोंडागांव जिले में गढ़ धनौरा नामक सुप्रसिद्ध ऐतिहासिक पुरातात्विक स्थल है। केशकाल घाटी से लगा हुआ यह पुरातात्विक स्थल है। इसको, इसको, इसकी खोज करने का श्रेय बस्तर के तत्कालीन दीवान राय बहादुर बैजनाथ पंडा को जाता है। यहाँ पर मंदिरों के समूह मिले हैं। गढ़ धनौरा में पकी हुई ईंटों से युक्त गुप्तकालीन मंदिर तथा बुद्ध की प्रतिमाएं भी प्राप्त हुई हैं। यहाँ शिव मंदिर, विष्णु मंदिर, बंजारी माता का मंदिर विख्यात है। यहाँ चौदह विशालकाय मंदिरों के अवशेष मिले हैं जो केशकाल क्षेत्र से लगा हुआ है। आइए दोस्तों, Kondagaon CHHATTISGARH के शिल्प ग्राम के नाम से विख्यात। यहाँ के सुप्रसिद्ध शिल्पकार जयदेव बघेल हुए, जिनका कुछ समय पूर्व ही देहांत हुआ है। बस्तर धातु शिल्प के लिए इनको जाना जाता है, जिनमें घड़वा शिल्प महत्वपूर्ण है। बस्तर संभाग में कसेर जाति के लोग इस घड़वा शिल्प के लिए जाने जाते हैं। आइए दोस्तों, कोंडागांव का दूसरा प्रमुख पुरातात्विक ऐतिहासिक स्थल भोंगापाल बोर्डिंग नदी के किनारे नारायणपुर सीमांत क्षेत्र में कोंडागांव जिले में स्थित यह स्थल काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ मिट्टी से निर्मित कई मंदिर मिले, प्राचीन बौद्ध स्तूप और बुद्ध की आदमकद प्रतिमाएं प्राप्त हुई। यहाँ कुषाणकालीन सप्तमातृका की प्रतिमा भी प्राप्त हुई। भोंगापाल पांचवीं छठवीं शताब्दी में बौद्ध धर्म का प्रमुख केंद्र था। कोंडागांव जिले पर्वत एवं पर्वत श्रृंखलाएं। दोस्तों, कोंडागांव जिले में उत्तरी और पश्चिमी भाग उच्च पर्वतीय और पठारी है। यहाँ फरसगांव की पहाड़ियाँ, केशकाल घाटी आदि स्थित हैं। नदी, बांध और सिंचाई। माखड़ी नदी, माखड़ी नामक स्थल से नारंगी नदी का उद्गम होता है, जो दक्षिण को ओर प्रवाहित होकर चित्रकूट जलप्रपात के निकट इंद्रावती नदी में मिल जाती है। मिट्टी एवं कृषि। राज्य में सबसे कम सिंचित भूमि कोंडागांव जिले में है, लेकिन दोस्तों हर्बल स्टेट के कॉन्सेप्ट में कोंडागांव का बहुत बड़ा योगदान है। वर्तमान में कोंडागांव के उच्च पर्वतीय भूभाग में बहुत सी दुर्लभ वनस्पतियों की खेती की जाती है, जिनमें राजा राम त्रिपाठी, राजा राम त्रिपाठी द्वारा सफ़ेद मुसली की खेती और वर्तमान में यहाँ पर काली मिर्च, काली मिर्च के बागान भी लगाए गए हैं, जो काफ़ी प्रसिद्ध है।
दोस्तों, कोंडागांव जिले में खनिज, कोंडागांव के जगरपाली में 6 लाख क्यूबिक मीटर ग्रेनाइट का भंडार मिला है, लेकिन दोस्तों अभी इसका उत्खनन नहीं हो रहा है। कोंडागांव में कुसमा कचौरा में 3 लाख मीट्रिक टन, मीट्रिक टन लौह अयस्क के भंडार भी मिले हैं। अर्थात ये ध्यान रखेंगे, कुसमा कचौरा, कोंडागांव, लौह अयस्क। दोस्तों, जनजाति और विशेषताएं। कोंडागांव जिले में भतरा जनजाति की बहुलता है। दोस्तों, इस जनजाति का बड़ा महत्वपूर्ण इतिहास है। ऐसा कहते हैं चालुक्य काकतीय शासकों के साथ वारंगल से भतरा जाति का प्रवेश बस्तर क्षेत्र में हुआ और धीरे धीरे ये उड़ीसा सीमांत इस क्षेत्र में बस गए। इस जनजाति में भतरा नाट का नृत्य होता है जो मुखौटा लगा के किया जाता है। ये उड़िया मिश्रित भतरी बोली बोलते हैं। दोस्तों, कोंडागांव जिले के संदर्भ में हमारे द्वारा प्रस्तुत जानकारियां आपको काफ़ी पसंद आई होंगी तथा आपकी परीक्षाओं में ये काफ़ी उपयोगी रहेंगी। हम इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद करते हैं और इस श्रृंखला में हमारा अगला वीडियो बस्तर होगा। Thanks for watching.